कूड़ा करकट जलाए जाने और प्रदूषण के चलते मेरठ की हवा में सांस लेना मुश्किल हो गया है। आलम यह है कि जिले का एक्यूआई लेवल 450 के पार हो गया है। मामला बिगड़ता देख जहां नगर निगम के अधिकारियों ने जिले में कई टीमों को मुस्तैद कर दिया है, वहीं बाहर से संसाधन जुटाकर प्रदूषण को कंट्रोल करने का काम भी जारी है। नगर निगम के सहायक नगर आयुक्त बृजपाल सिंह ने बताया कि फिलहाल जिले में एक्यूआई लेवल लगभग 450 के पार हो गया है, जिससे निपटने के लिए नगर निगम द्वारा नगर निगम क्षेत्र को तीन जोन में बांटकर कर्मचारियों की कई टीमों को तैनात कर दिया गया है। यह टीमें सड़क पर रात दिन वाटर टैंकर से छिड़काव में जुटी है। इसी के साथ कूड़ा जलाने वाले लोगों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जा रही है, जिसके तहत प्रदूषण फैलाने वालों से 200 से 500 रुपए तक का जुर्माना वसूला जा रहा है। इसी के साथ प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए नगर निगम दो अन्य वाटर गन भी मंगा रहा है। सहायक नगर आयुक्त ने दावा किया कि नगर निगम के अधिकारी और कर्मचारी दिन रात मेहनत करके प्रदूषण को हर हालत में कंट्रोल करेंगे।
ये पूरे शहर को हमने इसको अपने यहाँ तीन जोनों में बांटा है और तीनों जोनों में हमारे यहाँ हमने अपने टैंकर लगाए हैं। वो लगातार सड़कों पे, सड़कों के किनारे जो मिट्टी है उसको दाबने के लिए छिड़काव कर रहे हैं और वो टीमें हमारी लगातार चल रही हैं। इसके अलावा हमारी जो बाढ़ में जो टीमें हैं वो लगातार मॉनिटर कर रही हैं कि कहीं भी कूड़ा न जलाया जाए, एकदम बिल्कुल जिससे पॉल्यूशन न फैले।